नमस्कार दोस्तों, Mayanagri में आपका स्वागत है। हाजिर हूं मैं एक दिलचस्प जानकारी के साथ। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखें और अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। कहते हैं उगते सूरज को दुनिया सलाम करती है। ये कहावत बॉलीवुड के दिग्गज अभिनेता Sunny Deol पर भी फिट बैठती है। Gadar 2 से box office पर तहलका मचाने वाले Sunny Paji को अब एक बार फिर से फिल्में ऑफर होने लगी हैं। लेकिन एक दौर ऐसा भी आया था जब उन्हें पर्दे पर देख लोग अपना माथा पीट ले रहे थे। फिल्में एक के बाद एक रिलीज तो हो रही थी, लेकिन एक भी फिल्म box office पर हिट नहीं हो पा रही थी। साल 2001 में Sunny Deol की फिल्म Gadar: Ek Prem Katha में Tara Singh का गजब का जोश देख लोगों को लगा था कि ये सितारा अब तो Salman Khan, Aamir Khan और Shahrukh खान को पर्दे पर राज नहीं करने देगा और box office का किंग कहलाएगा। लेकिन ऐसा हुआ कहां? आज उन छह फिल्मों के बारे में Sunny Deol सोचते होंगे तो शायद यही कहते होंगे कि मैंने आखिर वो फिल्में की ही क्यों। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कौन सी हैं वो फिल्में। 14 मई 2004 को एक फिल्म रिलीज हुई जिसका नाम था लकीर। अहमद खान के डायरेक्शन में बनी ये फिल्म डिजास्टर साबित हुई थी। फिल्म में Sunny Deol के साथ सुनील शेट्टी, सोहेल खान और जॉन अब्राहम भी नजर आए थे। ये एक एक्शन फिल्म थी। 16 करोड़ के बजट में बनी ये फिल्म लागत की आधी कमाई भी नहीं कमा पाई थी। 2004 में एक बार फिर Sunny Deol पर्दे पर नजर आए। 10 दिसंबर 2004 को उनकी फिल्म रिलीज हुई जिसका नाम था रोक सको तो रोक लो। 140 स्क्रीन्स पर यह फिल्म रिलीज हुई, लेकिन इस फिल्म के लिए थिएटर्स के मालिक दर्शकों के लिए तरस गए। जिन्होंने ये फिल्म देखी वो ये कहने को मजबूर हो गए, रोक सको तो रोक लो भाई। अरिंदम चौधरी ने फिल्म को डायरेक्ट और प्रोड्यूस किया था। Sunny Deol की साल 2004 में रिलीज हुई ये फिल्म भी डिजास्टर साबित हुई थी। इस फिल्म के साथ पर्दे पर एक बार फिर सनी पंजाबी स्टाइल में नजर आए थे, लेकिन वो लोगों को फिल्म के साथ जोड़ पाने में कामयाब नहीं हो सके। गदर के बाद सनी और अमीषा एक बार फिर पर्दे पर साथ नजर आए। फिल्म थी तीसरी आंख। ये फिल्म साल 2006 में रिलीज हुई। ये एक भारतीय एक्शन टेक्नो थ्रिलर फिल्म है जिसे हैरी बाजवा द्वारा डायरेक्ट किया गया था। इस फिल्म ने वर्ल्ड वाइड महज पांच दशमलव सात आठ करोड़ रुपए का कलेक्शन किया। 8 सितंबर 2006 को फिल्म रिलीज हुई जिसका नाम था नक्शा। विवेक ओबेराय, समीरा रेड्डी और जैकी दादा इस फिल्म का हिस्सा थे, लेकिन ये फिल्म भी एक्टर्स के करियर के नक्शे को सवार नहीं हो पाई और फिल्म डिजास्टर साबित हुई। यह भी Sunny Deol की एक्शन फिल्म थी। यह फिल्म 425 स्क्रीन्स पर रिलीज हुई थी। साल 2007 में फिर Sunny Deol एक फिल्म में नजर आए। फिल्म का नाम था बिग ब्रदर। Sunny Deol और प्रियंका चोपड़ा की फिल्म बिग ब्रदर एक फैमिली एंटरटेनर थी। इस फिल्म की कहानी एक ऐसे व्यक्ति के इर्द गिर्द घूमती है जो अपने परिवार के लिए किसी भी हद तक जाने को तैयार रहता है। फिल्म में भरपूर एक्शन था, लेकिन फिल्म लोगों को बांधे रखने में सफल नहीं रही। box office पर अगर इस फिल्म की कमाई की बात करें तो ये फिल्म केवल 7 करोड़ रुपए में ही सिमट गई थी। तो दोस्तों कैसी लगी ये दिलचस्प जानकारी हमें कमेंट कर जरूर बताएं। फिर हाजिर रहूंगा ऐसी ही एक दिलचस्प जानकारी के साथ। बने रहिए Mayanagri के साथ। नमस्कार।